हरदोई में एक युबती ने फांसी लगा कर आत्महत्या कर लिए बताया जाय रहा ही की दौनों दोस्त थी जो युबक था वह लड़की पर अत्याचार करता था धमकियों से तंग होकर महिला ने आत्महत्या कर लिए एसपी द्वरगेश कुमार सिंग ने बताया के शब को पोस्ट माटम के लिए फेज दिया है और तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजिकरत करते हुए आरूपियों के विरुद कारवाई की जाएगी कि अधार पुठाना चेत्र में वहाँ पे बिश्राम नाम के बेखती हैं उनकी पुत्री उननीस भरसी पुत्री जिसका गाउं के ही एक कि अधिसे फ्रेल प्रसंग चलना था और दो दिन पहले घाउं घर में आयरा था और इनों को जömकब देखे गया था और इन्होंने अपने पुत्री की साधी। पह्ताई की थी इसी बात को ले कि वह धंकी दे रहा इससे आहत होकर घर में ही कवरे के अंदर इनकी पुत्री ने सुबह आत्भथ्या कर ली शवको पंचायत नामा हेतु भेजा गया है पोस्मार्टम कराया जा रहा है और तहरीर लेकर फ़यार पंजी किया जा रहा है जिगरही नामजद अभ्युक्तों जिसमें तीन लोग नाम कि अ